हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस करें Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 7 सितंबर। तो बने रहिए इस वीडियो में साथ अंत तक। There is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पेज नंबर वन पर बात की जा रही है प्रवासी मजदूरों से संबंधित न्यूज़ है। यहाँ पे ये कवर की गई है कि उनकी क्या स्थिति रही है कोरोना काल के दौरान। तो मैं आपको बता दूं कि भारत में 2011 का जो सेंसस है उसके अनुसार जो डेटा है उसमें 45.6 करोड़ लोगों को बताया गया कि वो प्रवासी हैं, जो कि भारत और भारत के बाहर गए हुए जो लोग हैं काम करने के लिए। तो ये अपनी कुल जनसंख्या का तकरीबन 38% है, जो आज अगर हम देखते हैं 2021 की जनगणना के अनुसार तो I think ये 40 से 45% होना चाहिए। बट ठीक है, आपको इतना जाना ज़रूरी है कि तकरीबन इतने लोग माइग्रेट करते हैं काम के लिए किसी और वजह से एक स्थान से दूसरे स्थान पर। तो इसके संबंध में एक एक्ट है भारत के अंदर, इसका नाम है inter state migrate migrant workman act 1979। तो इसमें क्या कहा जाता है कि जो भी इस प्रकार के माइग्रेंट वर्कर हैं तो उनके रजिस्ट्रेशन की व्यवस्था होनी चाहिए, उनके उन उनको किस प्रकार से मजदूरी मिलनी चाहिए, कितनी मजदूरी मिलनी चाहिए, उनके हेल्थ, उनकी उनके उनके रहन सहन, उनके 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 आवास की व्यवस्था के लिए इसमें कई सारे प्रोविज़न है इस, इस एक्ट में। तो ये एक्ट पूछा सकता है एग्जाम के अंदर, क्योंकि भारी मात्रा में इस बार एक एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोग गए हैं, क्योंकि उनकी अपनी जो मतलब हालत ख़राब हो गई थी कोरोना के दौरान, इस वजह से माइग्रेशन बहुत बड़े स्तर पर हुआ है, जैसा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। तो इम्पोर्टेंट है, आपको जाना ज़रूरी है इस एक्ट को। आगे देखते हैं, पेज नंबर पे एक और न्यूज़ है। ये बात की जा रही है केशवानंद भारती जी की, ये इनकी पिक्चर है। तो केशवानंद भारती संविधान से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है केशवानंद भारती जी से। तो भारतीय न्याय व्यवस्था में केशवानंद भारती का जो केस है उसको हम जानते हैं केशवानंद भारती वर्सेस केरल राज्यवाद है। 24 अप्रैल 1973 को ये वाद आया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वाद के थ्रू क्या हुआ था, एक तो संविधान में मूल ढांचे का प्रावधान आ गया है, आपने सुना होगा बेसिक स्ट्रक्चर। दूसरा है कि प्रस्तावना को संविधान का भाग मान लिया गया था इस केस के जरिए। तो ये जो केस आया था वो महत्वपूर्ण बदलाव लेके आया है संविधान के अंदर अपने। और केशवानंद भारती कोई वकील कोई जज नहीं है, ये ये एक सेंट है, लेकिन इन्होंने एक याचिका लगाई थी तो उसके आधार पर ये डिसीजंस आए थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ें हो जाती हैं। तो अभी इनका निधन हो गया है, तो यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है, तो इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा सकता है इस बात के बारे में। आगे देखते हैं, तो पेज नंबर पर एक और न्यूज़ है, ये एक बात की जा रही है हांगकांग से संबंधित न्यूज़ है ये। तो हांगकांग में भी क्या किया जा रहा है कि वहाँ की जो विधायिका है वहाँ पर चुनाव होने वाले थे, उसको अभी स्थगित करा दिया गया है चीन के द्वारा, क्योंकि चीन इस पर हमेशा अपना कब्जा करने की, अपना दबदबा जमाने की कोशिश करता है। मैं आपको बता दूं कि हांगकांग उन्नीस सौ सत्तानवे में यूके से आज़ाद हुआ था, जबकि चाइना 1948 में आज़ाद हो गया था। तो तब से क्या है कि चीन इसके अंदर इसके अंदर चीन मतलब अपने प्रभाव जमाने की कोशिश करता है। तो यूके जब यहाँ से छोड़कर गया था हांगकांग को, तो वो बोल के गया था कि चाइना का भाग रहेगा हांगकांग, लेकिन वन कंट्री टू सिस्टम रहेगा। तो आपने नाम सुना होगा वन कंट्री टू सिस्टम, कि चाइना के अंदर अलग सिस्टम है और हांगकांग के अंदर अलग सिस्टम है। तो यहाँ पर डेमोक्रेसी देखी जाती है हांगकांग के अंदर, यहाँ की जो व्यवस्था है। लेकिन चाइना मतलब पूरा ही एक तरीके से डेमोक्रेटिक आप बोल सकते, सॉरी मतलब वहाँ पे पूरा का पूरा तानाशाही देखने को मिलती है, एक ही पार्टी की सरकार रहती है चाइना के अंदर। तो ये बेसिक फ़र्क है। तो चीन कुछ ना कुछ ऐसे हथकंडे अपनाता रहता है कि ताकि यहाँ पे अपना प्रभाव जमा सके। तो अभी एक एक्सट्रेडिशन बिल लाया गया था हांगकांग हांगकांग के अंदर चाइना के द्वारा। तो इसमें होता क्या था कि कोई भी जिसे भी सज़ा दी गई है अपराधी को, तो वो सज़ा हांगकांग के बाहर चाइना देगा। तो इसका विरोध किया गया था इस समय, कुछ ही अभी 2019 से ही मैटर चल रहा है। तो हांगकांग के लोगों ने इस बिल का विरोध किया था, एक्स्ट्राडिक्शन बिल का, राइट। तो यहाँ पर कुछ फैक्ट हैं कि पर्ल रिवर जो है वो हांगकांग के अंदर बहती है और एक वाटर रिवॉल्यूशन निकल कर आया था इस समय जो विरोध किया गया था। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, पूछे सकते हैं आपसे कि पर्ल रिवर कहाँ बहती है, एक्स्ट्राडिशन बिल के बारे में पूछा सकता है, तो नोट कीजिएगा। ये आप देख सकते हैं अब, ये हांगकांग की लोकेशन है, ये सी से कनेक्टेड एरिया है पूरा, इसीलिए यूके ने इस पर कब्जा किया था ताकि अपना ट्रेड को बढ़ाए वो। तो इस ये चाइना का, ये चाइना वाला ये पूरा का पूरा पार्ट हो जाता है, चाइना कंट्री जो है। यहाँ पे आप इंडिया देख सकते हैं, अरेबियन सी यहाँ पे है, बे ऑफ बंगाल यहाँ पे है, और ये चाइना सी है, South China Sea. Nine dash line का आपने नाम सुना होगा, इसी से संबंधित है नाइन डैश लाइन। चाइना इस साउथ चाइना सी को बोलता है कि ये मेरा हिस्सा है पूरा का पूरा। तो ये हांगकांग का एरिया आपको समझ में आया होगा। आगे देखते हैं, पेज नंबर वन पे एक और न्यूज़ है, ये बात की जा रही है हर्ड इम्यूनिटी की। तो हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है कि एंटीबॉडीज़ का विकसित हो जाना। जैसे कि अभी कोरोना का जो दौर चल रहा है, तो वहाँ पे अभी टाटा इंस्टीट्यूट ने एक बात बोली है कि जो मुंबई के अंदर स्लम है, झुग्गी झोंपड़ी वाला एरिया है, तो बोल रहा है कि टाटा इंस्टीट्यूट अक्टूबर नवंबर तक वहाँ के लोगों में हर्ड इम्यूनिटी विकसित हो जाएगी, तो कोरोना से डर कम हो जाएगा। It means कि एंटीबॉडीज़ ऐसी बन जाएंगी जो कि कोरोना वायरस से लड़ सकें। तो ये यहाँ पे बात की गई है। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि हर्ड इम्यूनिटी का संबंध किससे है, तो आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, पेज नंबर पर एक और न्यूज़ है, ये बात की जा रही है मुकुंदा हिल्स टाइगर रिजर्व। बहुत ही इंपॉर्टेंट बन गया है ये मुकुंदा हिल्स टाइगर रिजर्व। आप आई बटन पर क्लिक करके मेरी वीडियो देख सकते हैं, आपको अच्छी जानकारी और मिल जाएगी। तो यहाँ पर एम टी टू और एम टी थ्री की मौत हो चुकी है, तकरीबन एक डेढ़ महीने पहले ये मौत हुई है, दो मौत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अब कुछ दिन से यहाँ पे एक एम टी फोर है, तो वो गायब चल रहा था, तकरीबन दस पंद्रह दिन हो गए थे, लेकिन अब वो मिल गया, उसके पगमार्क मिल गए हैं। तो यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है। तो मुकुंदा हिल्स टाइगर रिजर्व बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है, प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, तो आप इसे जरूर देख लीजिएगा एक बार अपने एंड से और नोट भी कर लीजिएगा कहाँ पर स्थित है ये। और M T two, M T three ये आपको पता होना चाहिए। एम टी का मतलब है Mukundra hills tiger reserve, right. आगे देखते हैं, पेज नंबर पाँच पर बात की जा रही है, ये बात की जा रही है अभेड़ा बायोलॉजिकल पार्क। तो ये कोटा के अंदर स्थित है, अभी ही बनाया, नया बनाया गया है यहाँ पे, तो एग्जाम में जरूर पूछा सकता है। अभेड़ा बायोलॉजिकल पार्क इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा।
पेज नंबर पाँच पे एक और न्यूज़ है, ये बात की जा रही है काली सिंध नदी की। काली सिंध नदी देवास मध्य प्रदेश से निकलती है और चंबल के अंदर ये कोटा मिल जाती है। कोटा में एक ननेरा नामक स्थान है, यहाँ पर ये नदी कौन सी, काली सिंध नदी चंबल के अंदर मिल जाती है। तो इंपॉर्टेंट रिवर है काली सिंध नदी, आपको पता होना चाहिए क्योंकि अभी बारिश का दौर जारी है, एग्जाम में बिल्कुल पूछा सकता है नदियों के बारे में, तो काली सिंध आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा हम देख लेते हैं झालावाड़ के अंदर एक दुर्ग है जिसका नाम है गागरौन फोर्ट। तो गागरौन फोर्ट यूनेस्को लिस्टेड है, मतलब यूनेस्को की सूची में शामिल है। आपसे पूछा सकता है इस फोर्ट के बारे में, तो आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं पेज नंबर छः पे बात की जा रही है एक देश एक मतदाता सूची। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे एडिटोरियल कवर किया गया है, यहाँ से मैंने कुछ फैक्ट कवर किए हैं, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा आप। तो एक मतदाता सूची होने का मतलब ये है कि ताकि खर्चा कम हो सके। इस प्रकार की मतदाता सूची क्या है कि अलग अलग बनाई जाती है। जैसे आपको पता होगा कि एक होता है राज्य चुनाव आयोग, एक होता है केंद्रीय चुनाव आयोग। तो राज्य चुनाव आयोग जब नगर पालिका और पंचायतों को चुनाव कराता है तो उसके लिए अलग से मतदाता सूची तैयार होती है, और केंद्रीय चुनाव आयोग जब विधान परिषद विधानसभा चुनाव कराता है तो उनके लिए अलग से मतदाता सूची तैयार होती है, जिसके लिए अन्य व्यर्थ खर्चा किया जाता है, तो उसको एक करने की बात की जा रही है। तो यहाँ पे कुछ फैक्ट देख लेते हैं आप। तो 2015 में विधि आयोग ने रिपोर्ट दी थी अपनी 255वीं रिपोर्ट, पता होना चाहिए कौन सी रिपोर्ट में कहा गया था। तो इस रिपोर्ट में कहा गया था कि एक देश के अंदर एक ही मतदाता सूची होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। दूसरी बात, 1999 और 2004 में मतदाता केंद्रीय चुनाव आयोग ने भी ये बात कही थी कि एक समान मतदाता सूची होनी चाहिए एक देश के अंदर, यानी भारत के अंदर। अब केंद्रीय चुनाव आयोग 1950 में इसका गठन हुआ था और ये कौन कौन से चुनाव कराता है, तो ये कराता है राष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति का चुनाव, विधानसभा का चुनाव, विधान परिषद का चुनाव, ये सारे के सारे चुनाव कराता है। जैसे कि लोकसभा का चुनाव हो गया आपका, राज्यसभा का चुनाव हो गया, वो चुनाव भी केंद्रीय चुनाव आयोग कराता है। तो भाग पंद्रह जो है संविधान का, वहाँ पर चुनाव आयोग की बात की जाती है। इससे संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो है 324 से लेकर तीन सौ उनतीस तक। ये सारे के सारे अनुच्छेद केंद्रीय चुनाव आयोग से संबंधित हैं। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं सारे के सारे, नोट कीजिएगा। इसके अलावा जब हम बात करते हैं राज्य चुनाव आयोग की, तो आप मेरे को सबसे पहले ये बताइए कमेंट बॉक्स में कि राज्य चुनाव आयोग कब बना, किस ईयर में बना। तो ये संविधान के भाग नौ में बात करते हैं राज्य चुनाव आयोग की। इससे संबंधित अनुच्छेद हैं अनुच्छेद 243 के से लेकर 243 जेड ए तक। तो ये आपसे पूछा सकता है एग्जाम के अंदर, सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप नोट कीजिएगा। आगे देखते हैं पेज नंबर आठ पर न्यूज़ है। यहाँ बात की जा रही है फतेह सागर लेक की। फतेह सागर लेक उदयपुर के अंदर स्थित है। यहाँ पर बहुत ही फेमस एक ऑब्जर्वेटरी है, इसका नाम है उदयपुर सोलर ऑब्जर्वेटरी। इसी झील के अंदर है। आप जाएंगे यदि घूमने यहाँ पे तो दिख जाएगा आपको, ये ये बीचों बीच बना हुआ है। इसके अलावा नेहरू पार्क है फतेह सागर झील के अंदर, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर। ये यहाँ पे इसकी पिक्चर कवर की गई है। आगे देखते हैं पेज नंबर आठ पे न्यूज़ है। ये बात की जा रही है द्वारकाधीश मंदिर की। तो द्वारकाधीश मंदिर ये कोरोना काल के दौरान यहाँ पे इसकी एक न्यूज़ कवर की गई है, तो इससे संबंधित कुछ फैक्ट हैं कि द्वारकाधीश जो मंदिर है वो कांकरौली राजसमंद के अंदर है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न। इसके अलावा कृष्ण के चतुर्भुज स्वरूप की पूजा होती है इस मंदिर के अंदर। और द्वारकाधीश मंदिर जो है वल्लभ संप्रदाय का मंदिर है, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा था एग्जाम के अंदर, नोट कीजिएगा।
पेज नंबर आठ पे बात की जा रही है रणथंभौर नेशनल पार्क की, ये यहाँ पे बात की गई है, न्यूज़ कवर की गई है यहाँ पे। तो रणथंभौर नेशनल पार्क जो है सवाई माधोपुर के, सवाई माधोपुर जिला के अंदर स्थित है। ये Rajasthan का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जो कि 1980 में बनाया गया था Rajasthan के अंदर। और रणथंभौर नेशनल पार्क एक टाइगर रिजर्व भी है जो कि 1973 में बनाया गया था। आपको पता होगा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था उन्नीस सौ बहत्तर में, उसके बाद ये टाइगर रिजर्व की स्टार्टिंग हो गई थी टाइगर कंजर्व करने के लिए। इंदिरा गांधी के प्रयासों से स्टार्ट की गई थी सारी की सारी चीज़ें। आगे देखते हैं, पेज नंबर आठ पर न्यूज़ है, ये भी मंदिर से रिलेटेड न्यूज़ है एक। तो ये कैला देवी मदन मोहन जी मंदिर की बात हो रही है आ, करौली के अंदर, इंपॉर्टेंट है। मदन मोहन जी मंदिर पूछा था एग्जाम के अंदर कहाँ पर स्थित है, तो करौली के अंदर स्थित है। इसका संबंध है माधव गौड़ीय संप्रदाय से, ये पूछा था एग्जाम के अंदर। मदन मोहन जी का मंदिर जो है वो माधव गौड़ी संप्रदाय से संबंधित है। तो माधव गौड़ी संप्रदाय के जो प्रवर्तक है उनका नाम है माधवाचार्य जी। और ये जो माधव गौड़ी संप्रदाय है तो इसको नवीन जो रूप प्रदान किया है उसका उसका श्रेय जाता है चैतन्य महाप्रभु को। ये भी आपको पता होना चाहिए कि गौड़ी संप्रदाय का जो नवीन नवीन जो रूप उनको प्रदान किया है, इसमें नवीन नवाचार किए हैं, तो उसका जो श्रेय जाता है वो जाता है चैतन्य महाप्रभु के। इसके अलावा माधव गौड़ी संप्रदाय का एक और मंदिर Rajasthan के अंदर गोविंद देव जी मंदिर जयपुर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है, पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। आगे देखते हैं, पेज नंबर नाइन पर बात की जा रही है। ये एग्जाम के हिसाब से तो नहीं है लेकिन आपके व्यवहारिक जीवन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि अब मतलब अभी क्या हो रहा है कि सारे के सारे लॉकडाउन चल रहा था पूरा, सभी लोग घर में हैं, तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो जैसे कि बुजुर्ग लोग हैं, नए जो लोग हैं वो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, उनको ज़्यादा जानकारी नहीं है कि टेक्निकली कैसे चीज़ें होती हैं। तो उनके साथ क्या होता है कि साइबर अपराध, साइबर अपराध आपने सुना होगा कि किसी के पैसे निकल गए एटीएम से, उसके खाते में से पैसे निकल गए, तो ये काफ़ी घटनाएं देखने को मिल रही हैं। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि जो भी लोग ऐसे हैं कि जो लोग ज़्यादा नहीं जानते हैं इस प्रकार के ट्रांजेक्शन करने के बारे में और ऑनलाइन टेक्नोलॉजी के बारे में, तो वो इसको यूज़ ना करें, किसी और की मदद ले लें, क्योंकि आपका पैसा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपने कमाया बड़ी मेहनत से, तो वो ऐसे ही कोई अगर आपका लूट ले तो बड़ी दुख दुखद एक बात होगी। तो ज़रूरी ये है कि आपको थोड़ा सा समझना ज़रूरी है चीज़ें कैसे होती हैं, क्योंकि जब भी कोई आपके पास इस प्रकार से आप कोई भी चीज़ ऑनलाइन देख रहे हो, आप कहीं भी क्लिक कर देते हैं, आपको कुछ भी प्रलोभन दिया जाता है, तो आप किसी भी प्रलोभन में ना फंसें, आप किसी जानकार से इसके बारे में पूछें, अदरवाइज आप बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन करें, आप ऑनलाइन ना जाएं अगर आपको जानकारी नहीं है, क्योंकि आपका पैसा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और कोरोना काल के दौरान आपको पता है कि सारी की सारी जॉब चली गई हैं, तो अपने पैसे पे अपने अपना जो पैसा है उसको सेव करके रखें आप, राइट। आगे देखते हैं, पेज नंबर नाइन पे न्यूज़ है। ये बात की जा रही है एक बहुत ही फेमस टेनिस प्लेयर है सेरेना विलियम, ये अमेरिका की रहने वाली हैं और बहुत ही बेहतरीन टेनिस खिलाड़ी हैं सेरेना विलियम। तो ये इनकी एक पिक्चर है, आपने देखा होगा इनके बारे में कई सारे इन्होंने ग्रैंड स्लैम जीत रखे हैं, तो पता होना चाहिए आपको कि इनका संबंध किस खेल से है। पेज नंबर टेन पे बात की जा रही है कमला हैरिस। कमला हैरिस एक भारतीय मूल की <clears throat> महिला हैं। तो अभी इस क्या हो रहा है, कमला हैरिस यूएसए के अंदर इनको उपराष्ट्रपति का उम्मीदवार घोषित किया गया डेमोक्रेटिक पार्टी ने। डेमोक्रेटिक पार्टी आपको पता होगा जो ओबामा जी थे वो डेमोक्रेटिक पार्टी के थे, तो उसी पार्टी से इनका नाम उपराष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए घोषित कर दिया गया है। इनका संबंध भारत से है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ बनती है। आपसे पूछा सकता है कमला हैरिस का संबंध कहाँ से है, कौन है, कैसे है। तो आगे देखते हैं, पेज नंबर टेन पे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है एनसीआरबी की रिपोर्ट। तो एनसीआरबी की रिपोर्ट में बताया गया है कि कितने लोगों ने सुसाइड किया है, तो ये पूरा का पूरा रिपोर्ट है। तो एनसीआरबी का पूरा नाम है नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो। ये जो है होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ये जो डिपार्टमेंट है एनसीआरबी, तो अपने डेटा पब्लिश करता है ईयरली कि कितने क्राइम हुए हैं, कैसे कैसे क्या हुए हैं, तो वो पूरे डेटा आते हैं इसके अंदर। तो आपको पता होना चाहिए कि किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है एनसीआरबी। आगे देखते हैं, पेज नंबर टेन पे बात की जा रही है, तो यहाँ पे अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी जो है हमारे, तो ईरान के रक्षा मंत्री से उन्होंने मुलाकात की है द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के लिए। आपने सुना होगा बाइलेटरल टाइज को मजबूत करने के लिए, अच्छे करने के लिए ये बात की गई है दो देशों के बीच में, भारत और ईरान के बीच में। ईरान से अच्छे संबंध रहे हैं भारत के। ईरान ने हमको रुपीज़ के अंदर भी कभी कभी तेल दिया है ऐसे संकट के दौर में, मतलब कि जो भी हम जब ऑयल खरीदते हैं बाहर से, क्रूड ऑयल खरीदते हैं, तो हमें डॉलर में पे करना होता है, लेकिन क्राइसिस के समय जब हमारे पास फॉरेक्स नहीं था तब ईरान हमारा ऐसा सहयोगी था जिसने भारतीय रुपए के अंदर हमें क्रूड ऑयल दिया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सहयोगी है। और ईरान की राजधानी हम देखते हैं तो इसकी राजधानी राजधानी का नाम है तेहरान। यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है Hassan Rouhani. Currency Iranian rial यहाँ पे होती है। अब इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है यहाँ पे, न्यूक्लियर डील थी जिससे कि यूएसए बाहर चल निकल गया, जो कि ईरान के साथ की थी। इसका नाम है joint comprehensive plan of action. ये पूछी जाती है एग्जाम के अंदर, इसका संबंध किससे है, तो यूएसए से बाहर निकल गया। यूएसए ने आर्थिक प्रतिबंध लगा दी ईरान के ऊपर काफ़ी सारे, तो ये आपने सुना भी होगा न्यूज़ के अंदर, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही चर्चा में रहा था ये। तो एक नदी है टिग्रिस नदी, जो कि ईरान से बहती है, ये आपको पता होना चाहिए, ज्योग्राफी में पूछा सकता है आपसे क्वेश्चन के अंदर। तो अब हम देखते हैं इसका मैप, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा प्यारा भारत। अब ये देखिए आप ईरान, ये ईरान है, इसकी कैपिटल तेहरान है, और इसके ऊपर ये आप बताइए ये क्या है, ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए। ये एक सी है बहुत ही फेमस, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है ये। अब इसके अलावा पर्शियन गल्फ, मैंने आपको बताया था कि फारस की खाड़ी, ये ईरान से लगती है फारस की खाड़ी। यहाँ पे हो गया गल्फ ऑफ ओमान, राइट, यहाँ पे हो जाता है फिर आपका अरब सागर। तो ये आपको पता होना चाहिए इनका लोकेशन कैसे है। ये सऊदी अरेबिया हो जाता है, जीसीसी कंट्रीज हैं ये सारी की सारी, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE, Oman, Yemen. तो ओमान जो कंट्री है इसके पास यहाँ पे गल्फ ऑफ ओमान हो जाता है, पर्शियन गल्फ ईरान के पास यहाँ हो जाता है। तो आपको पता होना चाहिए पर्शियन गल्फ के साथ कौन कौन सी कंट्री लग रही हैं, तो आपको आइडिया होना चाहिए। I hope कि इससे आपको समझ में आया होगा। ये आप देख सकते हैं इंडिया और ईरान से संबंध जो कि बात चल रही है। आगे देखते हैं पेज नंबर टेन में बात की जा रही है, ये कैलिफोर्निया संबंधित न्यूज़ है। तो यूएसए का एक प्रांत है कैलिफोर्निया, वहाँ के जंगलों में अभी आग लग गई है। यूएसए तकरीबन पचास प्रांतों से प्रांतों से मिलकर बना है, जैसे कि भारत के अंदर हमारे कई सारे स्टेट्स हैं। आप बताइए मुझे भारत के अंदर कितने स्टेट हैं वर्तमान के समय में, राइट। तो ये न्यूज़ यहाँ पे कवर की गई है, मैं आपको मैप दिखा दिखा देता हूँ एक बार, एक बार इसका। तो ये है यूएसए, ये 50 प्रांतों से मिलकर बना है, उनमें से एक है कैलिफोर्निया। आपने लॉस एंजलिस का नाम बहुत फेमस सुना होगा, हॉलीवुड के लिए जाना था लॉस एंजलिस, राइट। तो ये है पूरा पैसिफिक ओशन नॉर्थ और नीचे आता है साउथ वाला पार्ट। तो ये यूएसए और इसका भाग है लॉस एंजलिस। तो इससे आपको मैप से समझ में आएगा कि ये समुद्री एरिया से लगता है लॉस एंजलिस, राइट। तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Rajasthan में होने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा ये वीडियो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं इस वीडियो को। इसी के साथ धन्यवाद।